क्या आपको पता है कि Endocrinologist डॉक्टर्स कौन होते हैं और किन-किन समस्याओं का इलाज करते हैं? अगर नहीं तो चलिए आज हम जानते हैं। नमस्कार दर्शकों, मेरा नाम है dr Tanvi Mayur Patel. मैं एक Endocrinologist, hormone विशेषज्ञ Doctor हूँ मुंबई से। बहुत से लोग आते हैं और मुझसे पूछते हैं कि ये Endocrinologist डॉक्टर्स कौन होते हैं और वो क्या ठीक करते हैं। तो चलिए हम जानते हैं कि एंडोक्राइनोलॉजी क्या है। एंडोक्राइनोलॉजी एक मेडिकल साइंस का एक ऐसा खास डिपार्टमेंट है जो स्टडी करता है एंडोक्राइन ग्लैंड और हार्मोन्स और उसकी समस्याओं का, और जो डॉक्टर्स इन समस्याओं को ठीक करते हैं उसको Endocrinologist डॉक्टर्स कहते हैं। अब ये एंडोक्राइन ग्लैंड क्या है? जैसे हमारे शरीर में आँख, कान, हृदय, फेफड़े है, उसी प्रकार हमारे अंदर छोटी-छोटी ग्रंथियां हैं और ये छोटी-छोटी ग्रंथियों को हम एंडोक्राइन ग्लैंड कहते हैं। अब ये क्या कार्य करते हैं? ये बनाती है खास प्रकार का केमिकल जिसको हार्मोन्स कहते हैं। ये हार्मोन्स हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, अगर हार्मोन्स की गड़बड़ है तो आपका पूरा शरीर में गड़बड़ आ जाएगा। आपका ब्रेन और आपका हार्मोन्स दोनों मिला के पूरे शरीर को कंट्रोल करते हैं, जिसको न्यूरो एंडोक्राइन सिस्टम कहते हैं। तो अगर आपके हार्मोन्स में गड़बड़ी है तो ये हार्मोन्स की गड़बड़ी को ठीक करेगा Endocrinologist. तो साधारण तौर पे किन किन कंडीशन को वो ठीक करते हैं, वैसे लिस्ट तो काफ़ी बड़ा है, मैं जो थोड़े बहुत कॉमन है कंडीशन वो आपको बताती हूँ। सबसे पहला Diabetes, आपने नाम ज़रूर ही सुना होगा। ये Diabetes छोटे बच्चों में भी होता है, बड़े बुजुर्गों में भी होता है। ये होता है एक hormone है जिसको इंसुलिन कहते हैं, उसकी गड़बड़ की वजह से। दूसरा कॉमन प्रॉब्लम होता है thyroid की समस्या। जी हाँ, जी हाँ, thyroid हमारे गले में स्थायित एक छोटी सी तितली आकार की ग्रंथि है। ये बनाती है टी थ्री और टी फोर hormone. अगर इसकी गड़बड़ है तो आपको हाइपर thyroid हो सकता है, hypothyroid होता है, थायरॉयडाइटिस है, thyroid नोड्यूल है, thyroid गॉइटर है, बहुत सी कंडीशन, ये सबको Endocrinologist डॉक्टर्स ठीक करता है। तीसरी कॉमन कंडीशन है pcos यानी पॉलीसिस्टिक ओवरियन सिंड्रोम, जिसको pcod भी कहते हैं। तो इसमें क्या होता है, महिलाओं में बहुत सारे hormone में गड़बड़ी होती है। साथ ही साथ महिलाओं में आने वाला हिर्सुटिज्म, जहाँ पे क्या होता है, आपके चेहरे पे, आपके शरीर पे बाल आ रहे हैं ज़्यादा, जैसे लड़कों में होते हैं वैसे, तो इसको भी Endocrinologist डॉक्टर्स ठीक करते हैं।
लड़कों में ब्रेस्ट डेवलपमेंट, जी हाँ, लड़कों में ब्रेस्ट डेवलपमेंट जिसको गायनेकोमास्टिया कहते हैं, वहाँ पे भी एंडोक्राइनोलॉजिस्ट डॉक्टर्स ज़रूर काम में आएंगे। साथ ही साथ infertility है, कुछ कारणवश आपको बच्चे नहीं ठहरे, चाहे वो महिलाओं में प्रॉब्लम हो चाहे वो पुरुषों में प्रॉब्लम हो, तो दोनों को भी एंडोक्राइनोलॉजिस्ट डॉक्टर्स को आपकी हेल्प लेनी पड़ सकती है। साथ ही साथ महिलाओं में जो रजोनिवृत्ति यानी मेनोपॉज होता है, उसके बाद होने वाला कॉम्प्लिकेशन जैसे ऑस्टियोपोरोसिस हो गया, या तो फिर हमारे शरीर, शरीर के मस्तिष्क में एक ग्लैंड है जिसको पिट्यूटरी ग्लैंड कहते हैं, या तो पेट में किडनी के ऊपर रहने वाली एड्रिनल ग्लैंड, ये सभी ग्लैंड की समस्याओं को ठीक, उसकी अगर समस्या है तो उसका इलाज एंडोक्राइनोलॉजिस्ट डॉक्टर्स करते हैं। तो मैं आशा करती हूँ आपको आज पता चला होगा कि एंडोक्राइनोलॉजिस्ट डॉक्टर्स कौन है और क्या कार्य करते हैं। अगर आपको कुछ भी डाउट है तो आप नीचे दिए हुए कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपने क्वेश्चंस छोड़ सकते हैं। और अगर आपने मेरा ये वीडियो सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस चैनल के द्वारा मैं आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा हेल्थ रिलेटेड और ख़ास करके hormone के रिलेटेड बातें करूँगी, तो आपको इसका काफ़ी नॉलेज मिलेगा। थैंक यू, नमस्ते।